भगवान विश्णु कहते हैं सुनो किसान मैं आपको धनवंतरी पूजन का विधान बताते हैं भगवान कहते हैं किसान सुन्दर कृष्ण पक्ष की त्रियोदशी को कार्थिक के महिने में कि धन्वंतरी देव का पूजन धन्तिरिस का पूजन माना जाता है सुनों किसान एक सुन्दर भूमी पर देशी गाय का गोवर से लीपन करकर अगर गाय का गोवर ना मिले सुन्दर जल से लीपन करकर वहां एक सुन्दर चोक को पूर कर आप सभी को ग्यात होगा कि चोक पू पूर्णे में आठा और हल्दी का प्रयोग होता है कि का प्रयोग होता है आठे और हल्दी का प्रयोग क्यों होता है क्योंकि आठा सम्रद्धी को बढ़ाता है लच्मी बेभाव को बढ़ाने वाली हल्दी होती है इसलिए जब चोग पूरा जाता है भूमी पर तो चोग पू भगवान विषनु बता रहे हैं पुजन कर रहे हैं झिसान को धन्तरन की पूजन कर दो मियोग को उसव addressed साप से उसके अनुसार नचमी का पूजन धन firewall को फूजंड एफ इंब कर एक सुंदर लालंग राण लाल बस्थर विच्छा दे एक थाली लें कि इस थाली पर कंकू से रधूली से कुंकू से गिला करकर सवस्थिक का निरमाण कर मिष्थ कि सवस्तिक का निर्मान करकर घर में अगर चांदी का सिक्का हो अगर चांदी का सिक्का नहीं हो चांदी का क्वाइन नहीं हो तो अपने घर का एक का सिक्का दो का सिक्का पांच का सिक्का दस का सिक्का जो भी आपके घर में हो को क्वाइन ले महारत उसको थाली के अंदर लें घहित लाएं ओसे लेकर के बनाये और उसमें संदर बाती को लगा ध्यान दिजिए कहां इसमें जो बाती लगेगी वो लंबी बाती लचमी जी चींसे में जितनी वी बाती लगे लगे मारा जीे लगा दे को प्रजुलित कर लेन प्रगट कर लें एक दिया तेल का लगाई तेल का जो दिया लगाया है जहां पर आपने सिक्कर रखा है को हाइन रखा है उसका left hand मतलब आप इसे बेठे हो तो आपका सीधा हाथ की और आप तेल का दिया लग दें और जो साथ दिये आपने लगाए हैं वो लचमी जी के राइट हैंड मतलब आपका लेफ्ट हैंड हो गया है लच्छिमी जी का राइट हैंड आपका उल्टा वहां पर साथ हो दिये जो आपने प्रजुलित करें हैं सुन्दर थाली जो आपने पूजन के तयार करी है उसमें कूंकू, रोली, हल्दी, अभीर, गुलाल, चंदन, मौली, लाल धागा, मौली, अमर बेल के तुकड़े, कमल गट्टे, हल्दी की गांट, सुन्दर भाव में उसको रखी जलकापात, सुन्दर आनंद से, जो अपने जो रखा है उसका जल से फुजन का पूजमी पूजन का समय अलग-अलग होता है पर धन्तेरस की पूजन का का जो समय है वो परदोष काल से प्रारम हो जाता है अपसे प्रारम हो जाता प्रदोष क्योंकि, शिव के द्वारा निर्मी ते ल ersch्आ सद्रीक पूř वाम क्वाइन कौई करें कंकु आधिक से पूजन करने के बात दो क्राइन जो चानदी का किया अब भी जबॱहरो अब वाप्स पर जल को छिठा देह उसका पूजन कर और हल दिक लगाओ से चावल को हल्दी में भिंगो लें और पीले चावल करकर उल्टे हाथ में चावल लेकर माता लच्मी के ऊपर जो दो सिक्के रखे हैं उनका पूजन करें साथ में जब चावल छोड़ते जाएं तो गनेश जी का भी स्मरण करते जाएं रिदी सिद्धी के दाता श्री गनेश जी महराज आप हमारे यहां पर सदा माता लच्मी को लेकर कुबेर भंडारी को लेकर सदा विराजमान रहें नारायन को लेकर सदा विराजमान रहें भगवान श्री गणेजी महाराज का स्मर्ण करें छोड़ते जब चावल पूर्ण छोड़ते में पूजन पूरी तरह से हो जाए तब महाराज साथ सुन्दार आनंद से अमर बेल के तुकड़े कि अमर बेल प्रत्चत पर पीले कलर की बेल चलती है उसमें पत्ते नहीं होते हैंगो किसी भी विरड़ या इनद मों सम्रदी के लिए में अमर बेल को पानी की जरुद भी नहीं पड़ती आपर रूप और डाल दी जाए craft व् अपने प्ञति चली जाती है उसी तरह हमारे यहां भी अम भगमान से यह प्रात्ना करते जैसे अमर बेल बिना पानी पड़े किसी विरक्षप पड़े जा सब्सक्राइब से घर में भेबहू लच्छमी बढ़ती जाए मैं तो में रब तो कड़्चाइब साथ हल्दी की गठान साथ कर मातालाच्मी को समर्पित कर दोनों हातों में हल्दी पिसी लीजिए . और माता लच्मी के उपर उसे चड़ाना प्रहरम कर दीजिए 7 साथ बार पिचिवैं हल्दी वो सिखकों पर चड़ा दे, अपनी महों कामना करकर अपने गर में मातालचमी को विराजमान करने के जब हल्दी पून चड़ जाए हाथ में कुंकू ले लिजिए रोली ले लिजिए उस रोली कुंकू को भी मातालचमी को समर्पित करें तब इसके पश्याद सुन्दर जो भी घर में मिष्ठान हो मीठा हो नहीं हो शकर हो बुड़ हो मिश्री हो जो भी आपके पास में हो खड़ी सकर हो वो भगवान को माता लच्मी को भोग रख दीजिए अगर कुछ मीठा बना हो तो मीठा रख दीजिए महाराज माता लच्मी सदा राजमान हो महाराज यह जो पूजन है भगवान विश्नु जो बता रहे हैं किसान को यह पांच दिन की पूजन है पूरी पूरी आज कौन से दिन का पूजन बता रहे हैं पहले निना आज दंतेरस्य, रूप चवदस, अमावस्य, एकम और दूज, ये पांच दिन तक दीपावली का पर्व बनाया जाता है, दीपमाहुस्व मनाया जाता है, पूजन करने के बाद, जो साथ दिये आपने प्लेट में रखे हैं, थाली में रखे हैं पूजन के लिए, घी के उन स आतोतियों से माता लचमी का पूजन करिये, माता लचमी से विंती करिये, मा, हम आपके पुत्रे हैं, मा, आप हमारे घर का अरस्ता भूल गई हो, बहुत तश्ट है, बहुत दुखी है, पर भगवान शिव पर विश्वास करकर, कुबेर भंडारी पर कुबेरेश्वर पर विश्वास करकर, मा, भगवान शंकर का अनुमोदन करकर, हे मा, आप हमारे घर में विराजमान हो, मा, आप हमारे मार्ग को, हमारे घर को, हमारे घर के रस्ते को, हमारे घर के द्वार को, आप भूल गई हो, मा, हे वे बहु लचमी, हे धन लचमी, हे संतान लचमी, हे मा लचन, हे धाने लचन, आप हमारे घर में विराज मान, साथ, डीप जो प्रजुलित करें हैं, उससे माता की आर्थि उतारिये, फिर माता को ёल्य कि पसार कर, प्रणाम करकर, भूमी पर नमन करो, जोली को अपनी और गिरालें, और माता को नमन करकर जो साथ दिये आपने लगाए हैं उन साथ दिये को अलग-अलग स्थान पर ले जाकर जैसे घर के हॉल में एक रसोई घर में एक जहां पर आप लच्छमी रखते हो उस स्थान पर एक घर के द्वार के पास में एक तुल्सी के क्यारे के पास में ऐसे पर भी रखा जाए जो तेल का दिया लग रहा है उसके पास में फिर कहेंगे तेल का दिया माता लच्मी के उल्टे हाथ और घी का दिया माता लच्मी के सीधे हाथ मतलब जो सिक्के आपने रखे हैं उस सिक्के का उल्टा हाथ तेल का मतलब आपका सीधा हाथ होगा जहां तेल कर बोगान प्जिशन के साथ विराज माराज महां विंती आन pacla उस्षाय अ मद राखना और यहां विप टित्क भाव रखना घर में भाव विश्नु के ते हैं किसां से इच किसान आपने अगर धनवंतरी की पूजण कर रही है अधन तेरस की फूजण कर रिए है कोई वह स् NOT法 कर आए वो पाद्र लेका आयो ताम्डीसुक्त अवंडमयकub के उसका भी बदा था हजा अजिए भधाव रक्कर भगवान विश्नुन्य किसान किसान सुनकर बड़ा प्रसन्द हुआ नारेण रभु क्या मां फिर मेरे घर में रहेगी भगवान करते हैं सुनों किसान ये लच्मी अगर आप धनवंत्री का पूजन करते हो धनतेरस का पूजन सुन्दर कार्तिक के महिने की कृष्ण पक्ष्च की त्रियों दशी को अगर कर रहे हो तो ये लच्मी भले मेरे साथ बेकुंठ में जाकर रहे लच्मी का एक अंश तुमारे घर से कभी नहीं जाएगा वो सदा भी राजमान रहेगा ऐसी है मां धनवंत्री की पूजन